इस बिजनेस को वो लॉटरी समझता है। अपने ग्रुप में मत रखिए उसको। क्यों नहीं रखिए? क्योंकि वो बिल्कुल उसका माइंडसेट ही खराब है। धारणाएं ये बहुत धारणाएं गलत हैं। आप तो माइंडसेट बदलो, माइंडसेट नहीं बदल रहा तो उस व्यक्ति को बदल दो सर। वो आता है, फटाफट आता है, इस बिज़नेस को ज्वाइन करता है, उसके माइंड में जो सोच होती है वो सोच होती है कि सर ये तो बढ़िया स्कीम मैंने ज्वाइन कर लिया है, एक से दो साल मुझे काम करना है और अगले साल मैं इसमें अमीर बन जाऊंगा। तो ऐसा होने वाला बिल्कुल नहीं है सर। यदि आप स्कीम इसको मानते हो, आप इस समझते हो कि ये स्कीम है, शॉर्टकट रास्ता है, इसमें तो कुछ ही समय के लिए आते हैं लोग और कहीं ना कहीं करोड़पति बन जाते हैं, अमीर बन जाते हैं। तो यदि आपका ये माइंडसेट है ना, तो आप निकल जाइए। बोलिए कि भैया आप इस ग्रुप में उसको, आप, आप अपने ग्रुप में मत रखिए उसको। क्यों नहीं रखिए? क्योंकि वो बिल्कुल उसका माइंडसेट ही ख़राब है। या फिर आप उसका माइंडसेट को बदल दीजिए कि ऐसा नहीं ऐसा करना है हमको। और अगली बात जो वो करता है वो लॉटरी समझता है, इस बिज़नेस को वो लॉटरी समझता है कि मैंने रजिस्ट्रेशन करवा लिया है, मुझे वो कोड नंबर यानी आईडी नंबर, लॉटरी नंबर मिल चुका है, अब मुझे मेरा नंबर का वेट करना है और मैं कहीं ना कहीं इसमें करोड़पति या लखपति बनने वाला हूँ। तो यदि ऐसा माइंडसेट है तो माइंडसेट बदलो, माइंडसेट नहीं बदल रहा तो उस व्यक्ति को बदल दो सर, व्यक्ति को बदल दो। क्यों आप ढो रहे हैं उसको? क्योंकि वो सोच के आया है कि इसमें टाइम तो लगता ही नहीं है। लेकिन सच बताऊं कि जिस तरीके से बाहर के बिजनेस में समय लगता है ना, उसी तरीके से इस बिजनेस में भी समय लगता है सर। आप ये मत सोचिए कि मैं एक से दो साल छः महीने फटाफट फटाफट काम करूं और फटाफट अमीर बन जाऊं, तो ऐसा होने वाला बिल्कुल नहीं है। ऐसा माइंडसेट यदि कोई भी आपके ग्रुप में बना के रखा है तो आप इनको बताइए, वीडियो समझाइए और बताइए कि ऐसा माइंडसेट आपको बिल्कुल नहीं रखना है यदि आपको सफल होना है तो, क्योंकि अगले छः महीने में आपका अंतिम संस्कार होना ही इस बिज़नेस में। कुछ ना कुछ बहाना लगा के हट जाएंगे कि ये बिज़नेस चलता नहीं है, ये बिज़नेस में फ़ायदे नहीं है, इस बिज़नेस में लोग पैसे नहीं कमाते, बहुत तरह तरह के बहाने आप बना देंगे और निकल जाएंगे साइड में। तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखना है। यदि कोई आपका टीम लीडर है तो उसको बारीकी से समझिए और बारीकी से उसका माइंडसेट बदलिए। ये आपकी जिम्मेदारी है एज अ लीडर। ये वीडियो सुनाइए उसको, इसको बताइए कि इस तरीके का माइंडसेट। और यदि आप देख रहे हैं तो मैं आपको बताता हूं कि इस तरह आप इसको स्कीम समझना बंद करिए, लॉटरी समझना बंद करिए, इसमें समय लगता है, इस तरीके की गलत धारणाएं मत रखिए, क्योंकि यदि आप गलत धारणाएं रखते हैं तो आप रियलिटी से बहुत दूर हैं सर। आप रियलिटी को कभी भी प्राप्त नहीं कर पाएंगे। जो ये आपकी धारणाएं हैं ये बहुत धारणाएं गलत हैं, आपको ऐसा नहीं करना है। तो ये माइंडसेट आपको हटाना ही हटाना है।